My Little Happiness एक वर्तमान समय में वर्क प्लेस रोमेंस की कहानी है, जो एक लोट्रेनी और एक सर्जन की कहानी है, जो एक लंबे समय के बाद फिर से मिलते हैं। वे कलिक और परोसी बन जाते हैं, जैसे ही वे समान रूप से मेल खाते हैं। एक रिष्टा पनपना शुरू हो जाता है, कहानी का प्लोट कांग रोंग और वेन शाओ के बीच घूमता है, कांग रोंग अभी अभी अपनी पढ़ाई पूरी करके विदेश से लोटी है, उसे एक लौफ अम में इंटन के रूप में स्वीकार कर लिया गया है, लेकिन उसे यह बात अपनी मां से छिपानी पड़ी क्योंकि मां उसके वकीर बनने के सपने के खिलाफ है, अस्पताल के कर्मचारियों और मरीजों के बीच उत्पन होने वाले कानूनी विवात के मामलों को संभालने के लिए कांग रोंग को इंटन्शिप के दोरान स्थानिया अस्पत रहा है जिससे वो तब मिला था जब वो छोटा प्राइमरी स्टुडेंट था, स्कूली छात्र, उसने उसे बदमाशों से बचाया और वे अच्छे दोस्त बन गए, वो स्कूल में उसका सीनियर था लेकिन उसने कभी उसे अपना नाम और क्लास नहीं बताया था, कुछ समय जब वो चली गई तो वे अलग हो गए और छुटियों के बाद स्कूल नहीं लोटे, जब शाओ किंग को पता चलता है कि कांग रोंग उसके बचपन की लड़की है, तो उसे तुरंत उससे प्यार हो जाता है, शाओ किंग कांग रोंग से प्रेमिलाप करने की कोशिश करता है, जिसे इस बात का अंदाजा नहीं है कि वो उसके अतीत से संबंधित है, उसी समय कांग रोंग का सबसे अच्छा दोस्त, जू चेंग वेनरंग की किताबों की दुकान के बगल में एक रेस्तरा खोलता है, वेनरंग शाओ किंग के चाचा है, चेंग चेंग को अंततह वे पट पाएंगे और अपना सुख़द अंत पापाएंगे, हमें पूरी सीरीज देखनी होगी, अधिक कहानियों के लिए इसे यूट्यूब पर देखे, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करना ना भूले